Hello everyone, welcome to MBBS Diseases_com। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे aneurysmal bone cyst के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने बात करी थी यूनिकैमरल बोन सिस्ट, तो वो वाली भी वीडियो जाके देख लीजिए। और एंड में मैं डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो के इसके एक्सरेज, सो एंड तक वीडियो देखिएगा। तो सबसे पहले aneurysmal bone cyst ये होती क्या है? ये एक सिस्ट होती है जो हमारी बोन में मिलेगी और ये मल्टी लोकुलेटेड होगी। मल्टी लोकुलेटेड का मतलब क्या है कि इसमें बहुत सारे सेप्टास बीच में प्रेजेंट होंगे किसी एक कैविटी के, तो उसमें बहुत सारे लोकुलेशंस होंगे, ठीक है, मल्टी लोकुलेशन। और ये जो होती है हमारी ईसेंट्रिक सिस्ट होती है, ईसेंट्रिक सिस्ट, ठीक, मल्टी लोकुलेटेड इन ईसेंट्रिक सिस्ट, ठीक। ये जो होती है सेकेंड डिकेड में मिलेगी, मतलब बच्चों में मिलेगी, तो इसमें भी स्केलेटल मैच्योरिटी नहीं मिलेगी हमें। इसके बाद साइट क्या होती है इसकी? मेटाफाइजियल होती है। मेटाफाइजियल में कब मिलेगी? बिफोर स्कल मैच्योरिटी, ठीक है। इसके बाद एज ग्रुप क्या है? ग्यारह से सोलह ईयर्स में मोस्ट कॉमन मिलती है ये। इसके बाद हम आते हैं, इसमें मल्टी सेप्टे प्रेजेंट होंगे क्योंकि ये मल्टी लोकुलेटेड है, ठीक है। इसके बाद मोस्ट कॉमन साइट क्या होती है? वो होती है टीबिया, ठीक। अब इसमें और यूनिकैमरल बोन सिस्ट में क्या फ़र्क हुआ? एक तो वो जो थी सिंगल कैविटी थी, ये मल्टी लोकुलेटेड कैविटी है, ठीक। दूसरा वो फर्स्ट डिकेड में थी, ये सेकंड डिकेड में है। वो भी मेटाफाइजल में होती थी, ये भी मेटाफाइजल ओरिजिन है। वो भी बिफोर मैच्योरिटी थी, ये भी बिफोर मैच्योरिटी है, ठीक है। उसमें मल्टी सेप्टे प्रेजेंट नहीं होते, इसमें मल्टी सेप्टे प्रेजेंट है। मोस्ट कॉमन साइट इसमें टिबिया है, उसमें क्या होती है? प्रॉक्सिमल ह्यूमरस होती है, ठीक है। और बाकी आप जाके उस वीडियो में देख लीजिएगा उसका मैनेजमेंट और उसके एक्सरेज वगैरह, ठीक है। मैं लिंक दे दूंगा, वो आई बटन में यहाँ पे, यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा, उसे देख लीजिएगा। इसके बाद इसमें इन्वेस्टिगेशन क्या कराएंगे? एमआरआई कराएंगे, ठीक। एमआरआई में क्या कराएंगे? इसमें क्या मिलेगा? फ्लूइड, फ्लूइड लेवल, ठीक। फ्लूइड, फ्लूइड लेवल क्यों मिलेगा? क्योंकि मल्टी लोकुलेशन है, हर एक सिस्ट में अलग अलग लेवल मिलेंगे फ्लूइड्स के, तो फ्लूइड, फ्लूइड लेवल, ठीक। अब हम एक्सरे भी करा के देखेंगे। एक्सरे में हमें मल्टी लॉक्यूलेटेड सिस्ट मिलेगी, ठीक है। अब मल्टी लॉक्यूलेटेड सिस्ट तो हमें जीसीटी में मिलती है, जाइंट सेल ट्यूमर में, तो उसे कैसे डिफरेंशिएट करेंगे उसकी मैं वीडियो बनाऊंगा आगे, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। इसके बाद इसका ट्रीटमेंट क्या करेंगे, इसके ट्रीटमेंट में सबसे पहले एक्सटेंडेड क्यूरेटाज, वैसे तो ये बेनाइन ट्यूमर होता है हमारा, ठीक है, फिर भी हम एक्सटेंडेड क्यूरेटाज करेंगे इसमें। दूसरी चीज़ क्या करेंगे, इसमें एम्बोलाइजेशन कर सकते हैं, ठीक। और इसमें फ्लूइड जो होगा वो हेमरेजिक फ्लूइड भी मिल सकता है हमें भरा हुआ, ठीक है। तो ये थी कहानी हमारी aneurysmal bone cyst की। तो अगली वीडियो में मैं बात करूंगा आपसे अगले bone tumor, benign bone tumor osteochondroma की। तो अभी इसके एक्सरे देखते हैं। तो ये देखिए एक्सरे आप।
तो यह है x-ray AP and lateral view of knee. तो इसमें आपको दिख रहा है कि मल्टीसेंट्रिक एक सिस्ट प्रेजेंट है जिसमें आपको बहुत सारे लोकुले लॉक्यूल्स दिख रहे होंगे, तो मल्टी लॉक्यूलेटेड हो गई, ठीक है। और इसकी साइड क्या है, मेटाफाइसिस। और आप देख सकते हैं कि इसमें हमारे कोई भी जो फाइसिस है वो फ्यूज नहीं है, तो मतलब इसकी स्केलेटल मैच्योरिटी अभी आई नहीं है। तो ये कौन सी सिस्ट हो गई आपकी, aneurysmal bone cyst. तो अगली वीडियो में हम बात करेंगे किसी और ट्यूमर की, बिनाइन ट्यूमर की। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए। Thank you.